हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए Lal mirch ki chatni लेके आई हूँ। अगर सब्ज़ी के साथ चटनी मिल जाए तो क्या बात है, सभी को पसंद होती है। वो भी राजस्थान की फेमस चटनी, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप जब इसे बनाएँगे तब आपको मालूम होगा कि वह क्या टेस्टी चटनी है और बहुत ही ईजी तरीके से बनता है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम लाल मिर्च ली है। तो ये जो पकने वाले होते हैं वो लाल मिर्च आपको लेना है। आप जहाँ से सब्ज़ी लेते हैं वहाँ पर आसानी से ये मिर्च मिल जाएगी। आपको ये हरी मिर्च और इस तरह का पकी हुई मिर्च नहीं लेना है, इस तरह का मिर्च लेना है जो पकने वाला हो। और 100 ग्राम मिर्च के हिसाब से दो लहसुन की गांठें आपको लेना है। अगर आप ज़्यादा चटनी बनाएँगे तो यहाँ पर आप ज़्यादा लहसुन ले लीजिएगा। अब क्या करना है, मिर्च के जितने भी डंठल है उसे आप हटा दें और लहसुन को भी छील कर तैयार कर लें। तो यहाँ पर देखिए मैंने डंठल हटा ली है और लहसुन को भी छील लिए हैं। अब इसे एक मिक्सर जार में डालेंगे, मिर्च लहसुन दोनों को साथ में। और यहाँ पर आपको कुछ नहीं डालना है, बस इसे पीस लेना है, थोड़ा सा भी पानी नहीं डालना है, बस ऐसे ही पीस लेना है। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है, इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम तड़का लगाएँगे। तो एक तड़का पैन में एक चम्मच घी डालेंगे, अच्छे से घी गर्म होने दीजिए। एक चम्मच राई और आधा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। इसे अच्छे से तड़कने दीजिए, तभी जाकर चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इस तड़के को उठाकर चटनी में डाल देंगे। और यहाँ पर स्वाद के हिसाब से नमक और आधा नींबू का रस डालेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस चटनी को तीन से चार दिन तक खा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। और फ्रीज में रखेंगे तो 10 से 15 दिन तक ख़राब नहीं होते हैं। चटनी बनकर तैयार है। आप इसे मक्के का रोटी, बाजरे की रोटी, ज्वार की रोटी या किसी के साथ भी इंजॉय कीजिए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।